नमस्कार साथियों मंसुन सत्र में आप सबका स्वागत है सावन का पवित्र मास चल रहा है और इस बार तो डबल सावन है और इसलिए सावन की अवधी भी जड़ा ज़्यादा है और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहुत उत्तम वाना जाता है और आज जब लोक्तंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो ये लोक तंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारिय करने के लिए इससे बड़ा उत्तम आउसर नहीं हो सकता है मुझे विश्वास है कि सभी मानिय सावसद मिल करके इस सत्र का जनहित्म सरबाधीक उप्योग करेंगे संसद की जो जिम्मेवारी हैं और संसद में हर संसद की जो जिम्मेवारी हैं ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुत ही आवश्चक है और चर्चा जितनी ज्यादा होती है चर्चा जितनी ज्यादा पैनी होती है उतना जनहित्मे दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो मानिय सांसद आते हैं वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं जन्ता के दुख दर्त को समझने वाले होते हैं और इसलिए जब चर्चा होती है तो उनकी तरब से जो विचार आते हैं वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो समर्द होती है निर्णे भी ससक्त होते हैं प्रणामकारी होते हैं और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को सभी मान्य सामसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं यह सत्र अनेक रुप से महत्वकाभी है क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे हैं वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए है हमारी युवापीडी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक प्रकारते नेतृत पर कर रही है उस समय देटा प्रोटेक्शन बिल देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बिल है और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला बिल है उसी प्रकारते नेश्टनल रिसर्ट फाउंडेशन ये बिल लेनारेफ नई शिक्षानिती के संदर्व में एक बहुत बड़ा एहम कदम है और इसका उप्योग अनुसांदान को बद लेना इनोवेशन को बल देना रिचर्च को बल देना और हमारी हुआ पीड़ी जो विश्व के अंदर नए उपक्रमों के द्वारा विश्व का नेत्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं उनके लिए बड़ा आउसर देखर करके आ रही है जनविश्वास बिल सामान ये मानवी के परती भरोसा करना अनेक कानूनों को डिक्रिमिल्रेज करना इस मुहीम को आगे बढ़ाने वाला इपील उसी प्रकार से जो पुराने कानून है उनको खतम करने के लिए भी एक बील में प्रावधान किया जा रहा है हमारे हां सदियों से इक परमपरा रही है कि जब विवाद हो तो समवाद से सुल जाय जाये मिडियेशन की परमपर हमारे देश की बहुत सदियों पुरानी है उसको अब कानूनी आधार देते हुए इस सत्र का बगदा उपयोग है जो अनेक विवादों से सामान्य से सामान्य मानवी से ले करके असामान्य संजोगों को भी मिल बैठ करके सुल जाने का एक मजबूत न्जीव बढाएगा इसी प्रकार से डेंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिस के लेकर मेडिकल के छात्रों के लिए एक नई व्यवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्ण बील इस बार इस सत्र में संसज में आ रहे हैं तब ये जन हितके हैं ये युवा हितके हैं ये भारत के उजवल भविश्च के लिए हैं मुझे भिश्वास है कि सदन में गंबीरता पुर्वगिन बिलो पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हित के महत्वपूर्ण कदमों को आगे बढ़ाएंगे साथियों आज जब मैं आपके बीच आया हूं इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूं तब मेरा रदय पीड़ा से भरा हुआ है क्रोध से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्वे समाज के लिए यह शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगापे है लेकिन बेजजती पूरे देश की हो रही हैं एक सो चालिस करोड देश वाचियों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख मंत्रियों से आगर करता हूं कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बेहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिस गट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस